जैसे कि अभी COVID-19 चल रहा है तो इस case में आपका जो insurance है वो COVID-19 को भी cover करता होना चाहिए अगर आपका insurance में COVID-19 cover नहीं है तो शायद आपको travel नहीं करने दिया जाएगा अगर आपके trip में कोई list happening हो जाती है तो उस case में आपको क्या-क्या benefits मिलेंगे क्या का चीज़े है जो आपके जो insurance है वो cover करीगा इंडिया में जितनी भी travel insurance companies है इन सभी के प्राइज़ां जो लगबख सेमी होते हैं आपको सोर में भी कम में भी परटे का insurance है जो मिल जाएगा और नमशकार आदाप स्वाश्यगार तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे travel insurance के बारे में जैसे कि आपको पता ही होगा कि अगर हम इंडिया से बार किसी दूसरी country में travel करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें travel insurance की जरूरत होती है और जैसे कि अभी COVID-19 चल रहा है तो इस case में आपका जो insurance है वो COVID-19 को भी cover करता होना चाहिए अगर आपका insurance में COVID-19 coverage नहीं है तो शायद आपको travel नहीं करने दिया जाएगा और ऐसे में हमारे मन में डेर सारे सवाल पैदा हो जाते हैं जैसे कि हम अपना travel insurance कहां से purchase करें और कौन सी company best होगी उसकी क्या cost होगी और इससे हमें क्या-क्या benefits मिलेंगी इंडिया में बहुत सारी companies हैं जो travel insurance प्रवाइड करवादी हैं जैसे कि HDFC, Ergo, ICICI, Lampard, Reliance, Tata, Edge और भी बहुत सारी companies हैं जो आपको travel insurance प्रवाइड करवादीगी इंडिया में जितनी भी travel insurance companies हैं इनके सबी के जो प्राइज हैं लगबग सेम ही होते हैं आपको सोर पेके कम में भी परटे का insurance है जो मिल जाएगा और जिस company से मैं अपना travel insurance करवाता हूं उसके बारे में मैं आपको लास्ट में बता हूँगा क्योंकि मेरा personal experience आपके साथ और ताकि आपको इससे help मिल सके तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके benefits के बारे में अगर आपके tip में कोई miss happening हो जाती है तो उस case में आपको क्या-क्या benefits मिलेंगे क्या-का चीजे हैं जो आपके जो insurance है वो cover करेगा फर्स नमबर बर medical insurance अगर आपको किसी दूसरी company में कोई भी medical की साहता लेने की जोट परती है तो जो भी आपका खर्चा होगा वो आपकी medical insurance company जो वो उठाएगी और दूसरे नमबर बर अगर आपका baggage जा आपका passport loss हो जाता है तो भी आपको claim मिलीगा इसका और अगर आपकी flights मिक्स हो जाती है डिले हो जाती है तो उस case में भी आपको आप इसका claim डाल सकती है अगर आप मेरे साथ पहले से जुड़े हुए हैं अगर आपने मेरी पुरानी videos देखी हुई है तो आपको पता होगा कि last month मेरा Russia का trip था जो मैं वया दुबाई से होकर जा रहा था और COVID के चलते हुए दुबाई से मुझे रशिया नहीं जाने दिया गया था और जो मेरा ट्रिप था वो कैंसल हो गया था और उस case में मैंने दुबाई से रशिया की flight book की होई थी जिसके मैंने पैसे पहले से ही pay की हुए थे तो वो तो लगवा कूरे डूप चुके थे मेरे तो बा कि आपको आगे से पता हो कि अगर आप कभी भी अपना travel insurance claim करते हैं तो आपको कौन-कौन से documents की जुरूत हो कि ताकि आप अपने documents आपने साथ संभाल कर रख सको तो मुझे उन्होंने मेरी flight tickets मागी थी जो दुबाई से मोस्को के तक की थी और उसकी payment की receipt मागी थी तो वो documents उनको send कर दिये थी by mail तो ऐसे में उनके साथ मेरी बात चित चलती थी daily मैं उनके phone से बात करता था mail के दवार मेरी बात होती रहती थी जो जो documents उन्होंने मुझे मागे वो सब मैंने उनको send कर दिये थी तो लगबग 20 दिन के बाद मेरा जो claim ता वो settle हो गया था और मेरे account मे उन्होंने पैसे डाल दीते जितने भी मेरे उस flight ticket में घर्च हुए थी तो अगर आपके trip में भी कभी कोई miss happening हो जाती है जैसे कि आपका trip cancel हो जाता है किसी बज़र के कारण जा आपकी flight delay हो जाती है और जा आपको किसी दूसरी country में medical की जरूरत होती है आपका passport आपका luggage गु आपने पास संबाल कर रखने होंगे जैसे कि flight tickets होगी और आपकी hotel booking अगर आपने hotel के पैसे पे कर दिया तो उसकी एरसेप्ट आपके पास होने चाहिए और दूसरे नमबर पर अगर आपको medical की जूरत परती है किसी दूसरी country में जितने भी पैसे आपके medical में वहाँ पर खर् उन सबी के आपको bills अपने पास संबाल कर रखने हैं ताकि आप इंडिया वाफिस आकर वो सभी documents अपनी जो travel insurance company हैं उनको send कर सको और आप अपना claim हासिल कर सको तो यह तो थी वो सभी बातें जो travel insurance के regarding थी sorry guys आपको जूरी बात तो मैं बता नहीं बूल गया कि आपका travel insurance आप कैसे apply कर सकते हैं जिस भी company से आप अपना travel insurance बनाना चाहते हैं direct आप उनकी website पर जा सकते हैं और चोटा सा form आपको fill करना पड़ेगा जिसमें आपको आपका नाम और जिस country में आप travel करने वाले हैं उस country का नाम और जिस देट से लेकर जिस देट तक आप travel करेंगे वो particular dates आपको mention करनी होगी और आपको अपना passport number उसमें mention करना होगा यह सब करके आपको वहाँ पर pay का option मिलेगा पे कर देंगे तो जो आपका insurance है company आपको by mail send कर देगी जहां से आप download करके उसे use कर सकते हैं I hope कि आपको हमारी आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो please यार वीडियो को like करें और comment करें अगर आप मेरे चैनल पर पहली वा रहे हैं तो please चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा